गाइज आज जो स्ट्रैटेजी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो बहुत ही सिंपल है, प्लस इस स्ट्रैटेजी का यूज़ करके आप अपना प्रीवियस लॉस भी रिकवर कर सकते हो। इस स्ट्रैटेजी का यूज़ सारे लोग कर सकते हैं जो ट्रेडिंग में नए हैं या फिर जो लोग एक्सपीरियंस भी रखते हैं ट्रेडिंग में, उनके लिए भी स्ट्रैटेजी बहुत ही ज़्यादा कारगर होने वाली है। स्ट्रैटेजी का यूज़ आप किसी भी ब्रोकर में कर सकते हो, किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हो। चलो सबसे पहले मैं स्ट्रैटेजी आपको सिखा देता हूँ कि आखिर स्ट्रैटेजी क्या है, हमको कैसे यूज़ करना है, और उसके बाद मैं आपको लाइव ट्रेड करके भी प्रूफ दिखा दूंगा कि हाँ ये स्ट्रैटेजी वर्क करता है कि नहीं। इस स्ट्रैटेजी की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो नब्बे परसेंट प्लस एक्यूरेसी के साथ में निकल के आती है। सो सबसे पहले हम स्ट्रैटेजी को समझ लेते हैं। स्ट्रैटेजी को समझने के लिए आपके पास में एक ब्रोकर होना चाहिए, जैसे कि मेरे पास अभी quotex का ब्रोकर है, आप किसी भी ब्रोकर में यूज़ कर सकते हो। अगर आपके ब्रोकर में ये स्ट्रैटेजी नहीं शो कर रही है, ये इंडिकेटर्स नहीं शो कर रहे हैं, तो आप ट्रेडिंग व्यू भी यूज़ कर सकते हो। quotex में नीचे इंडिकेटर्स वाले सेक्शन पे आपको आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक दिख रहा है keltner चैनल नाम का इंडिकेटर, इसको आपको बाय डिफॉल्ट वैल्यू जो भी है यहाँ पर ट्वेंटी, टेन और वन, इसके साथ में आपको सिंपली सेव कर लेना है। उसके बाद दोबारा से आपको इंडिकेटर्स के सेक्शन में आना है और नीचे जब आप देखते हो यहाँ पर एक Stockastic ऑक्सीलेटर करके एक इंडिकेटर है, इसको भी आपको सेट कर लेना है। जो भी इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ है इनको देख लो। अगर आपके ब्रोकर में ये वैल्यूज़ नहीं दिख रही हैं वाली तो आप दूसरा कुछ चूज़ कर लेना। अभी हमारी स्ट्रैटेजी सक्सेसफुली अप्लाई हो चुकी है। अभी मैं आपको समझाता हूँ कि स्ट्रैटेजी आखिर कैसे यूज़ करना है और कौन से पॉइंट्स पर हमें ट्रेड लेना होता है। तो चलिए स्ट्रैटेजी कुछ ऐसे समझते हैं कि जैसे मान लो ये आपका keltner चैनल है जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। जब भी आपका मार्केट जो है keltner चैनल के ऊपर जाता है, यहाँ पर देख सकते हो ये ग्रीन वाली लाइन यहाँ पर ख़त्म हो जाती है keltner चैनल की और हमारा मार्केट ऊपर चलने लगता है। तो यहाँ से हमारी स्ट्रैटेजी जो है वो एक्टिवेट होना चालू हो जाता है। यहाँ से वन एक कन्फर्मेशन हमारी कंप्लीट हो जाती है। जो दूसरा कन्फर्मेशन हमें देखना है वो नीचे स्टोकेस्टिक में देखना है। अगर हमारा स्टोकेस्टिक जो है इस वाली लाइन के ऊपर में चल रहा है, यानी जो रेड वाली लाइन है इसके ऊपर में हमारा स्टोकेस्टिक चल रहा है, तो इसका मतलब हमारी स्ट्रेटजी एक्टिवेट हो चुकी है और हमें यहाँ पर इंडिकेशन का वेट करना है। इंडिकेशन हमें कैसे मिलेगा, उस इंडिकेशन का कुछ ऐसा रूप रहने वाला है जब आपका मार्केट keltner चैनल के ऊपर में चले और जब आपका स्टोकेस्टिक का ये जो रेड वाला लाइन है ये ऊपर क्रॉस कर दे और रेड ग्रीन वाली लाइन नीचे हो जाए, तो आप डाउन का ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही मार्केट keltner चैनल के ऊपर में चलने लगता है और उसके बाद में जैसे ही रेड वाली लाइन ऊपर हो जाती है और हमारी स्टोकेस्टिक की जो ग्रीन वाली लाइन है वो नीचे हो जाती है, उसके बाद ही हमारा मार्केट डाउन आना चालू हो जाता है। तो सेम एज it is आपको इसी तरीके से ट्रेड प्लेस करना है फॉर डाउनवर्ड डायरेक्शन। चलो अब हम समझ लेते हैं कि हम कैसे अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड ओपन करेंगे यूजिंग keltner चैनल। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जब हमारा मार्केट काफ़ी ज़्यादा keltner चैनल के बाहर कंटिन्यूअसली चल रहा था, तो उसके बाद हमें यहाँ पर वेट करना रहता है नीचे स्टोकेस्टिक का। हमारा स्टोकेस्टिक भी जो है ये ग्रीन वाली लाइन के नीचे में चलना चाहिए। ये अगर रेड वाली और ग्रीन वाली दोनों लाइन के बीच में मार्केट चल रहा है तब वहाँ हमें ट्रेड ओपन नहीं करना है। आपको ट्रेड तभी ओपन करना है जब आपका स्टोकेस्टिक या तो ग्रीन लाइन के नीचे चल रहा हो या फिर रेड लाइन के ऊपर चल रहा हो।
और सेकंड चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जब आपके keltner channel के नीचे चल रहा हो मार्केट या फिर ऊपर चल रहा हो तभी आपको ट्रेड्स प्लेस करनी होती हैं। अगर अपवर्ड डायरेक्शन की सिचुएशन के लिए यहाँ पर बात करते हैं तो keltner channel के नीचे हमारा मार्केट चल रहा है, जिससे हमारी पहली इंडिकेशन फुलफिल हो जाती है। अब हमें सेकंड इंडिकेशन के लिए वेट करना है जो कि स्टोकास्टिक से मिलता है। जैसे स्टोकास्टिक में नीचे आप देख सकते हो हमारा मार्केट नीचे चल रहा है, लेकिन यहाँ पर जैसे ही ग्रीन लाइन ऊपर हो जाती है और रेड लाइन नीचे हो जाती है तो उसके बाद हम अपवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड ओपन करते हैं तो काफ़ी क्लियरली विन हो जाता है। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर निकल के आता है कि हमें कितने मिनट्स का ट्रेड लेना है। तो बेसिकली मैं यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि आप वन मिनट का ट्रेड ओपन करो। अगर आप वन मिनट की कैंडल यूज़ कर रहे हो तो आप वन मिनट की ट्रेड ओपन करो, अगर आप फाइव मिनट की कैंडल यूज़ कर रहे हो तो आप फाइव मिनट की ट्रेड ओपन करोगे। यानी जितने मिनट का कैंडल यूज़ करोगे उतने ही मिनट का हमको ट्रेड लेना है। यही दो कंफर्मेशन देखना है, एक keltner channel, दूसरा स्टोकास्टिक। अगर दोनों का कंफर्मेशन मिल जाता है तो it mean हम वहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं और डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको विनिंग देखने को मिल रही है। अभी यूरो यू एस डी के चार्ट में जैसे एक एग्जांपल आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ देख सकते हो मार्केट keltner channel के काफ़ी बाहर चलता हुआ जाता है और उसके बाद हमारा स्टोकास्टिक भी रेड लाइन के ऊपर कंटिन्यूअसली चल रहा था और हमें वेट करना था कि कब हमारी रेड लाइन ऊपर आएगी और ग्रीन लाइन नीचे जाएगी। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो हमारी जैसे ही यहाँ पर रेड लाइन ऊपर हो जाती है और ग्रीन लाइन नीचे हो जाती है, इस कैंडल से, इस वाली कैंडल से हमारी जैसे ही कंफर्मेशन हमें मिलती है तो हम इस वाली कैंडल पर जैसे ही ट्रेड ओपन करते हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन का, एक मिनट का दो मिनट का, हमारी काफ़ी बढ़िया बिन जाती है। चलिए अब आपको ट्रेडिंग करके मैं दिखा देता हूँ कि आखिर मैं कैसे ट्रेडिंग कर रहा हूँ इस स्ट्रैटेजी का यूज़ करके।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो keltner channel के ऊपर हमारा मार्केट चल रहा है और हमारा स्टोकास्टिक भी रेड लाइन के ऊपर जा चुका है। और जैसे ही यहाँ पर जो है रेड लाइन ऊपर हो जाती है स्टोकास्टिक की और ग्रीन लाइन नीचे हो जाएगी, तुरंत हम डाउनवर्ड डायरेक्शन के ट्रेड ओपन कर देंगे। जैसे यहाँ पर देख सकते हो अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है कट नहीं किया था लाइन्स ने, फिर भी हमने यहाँ पर ओपन कर दिया है, तो रिस्क हो सकता है। आ, देखते हैं अगर लॉस में जाता है तो हम डेफिनेटली एक और ट्रेड ओपन करेंगे और वो हमारी विन जाएगी, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो जो हमारी स्टोकास्टिक की लाइंस हैं वो कहीं ना कहीं क्लियरली अब कट करती हुई नज़र आ रही हैं। इसी वजह से मैंने डबल ट्रेड जो है फिर से ओपन कर दी है फॉर डाउनवर्ड डायरेक्शन। अब यहाँ पर देखते हैं कि ये विन जाती हैं या फिर लॉस। जहाँ तक हमें उम्मीद है अकॉर्डिंग टू स्ट्रैटेजी ये हमारी विन ही जानी चाहिए, क्योंकि स्ट्रैटेजी जो है काफ़ी ज़्यादा वर्किंग है। ये आपको यहाँ पर पचानवे परसेंट तक की एक्यूरेसी इजीली देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो हमारी ट्रेड यहाँ पर विन हो चुकी है। एक और ट्रेड मैंने यहाँ पर अपवर्ड डायरेक्शन की ओपन कर दी थी, लेकिन आपको विद स्ट्रैटेजी मैं यहाँ पर ओपन करके दिखाता हूँ। स्टोकास्टिक के नीचे आप देख सकते हो हमारी ग्रीन लाइन टोटली ऊपर हो चुकी है और जो हमारा मार्केट है वो भी जो है keltner channel के नीचे चल रहा है। तो यहाँ पर मुझे बहुत ही ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि अब मार्केट ऊपर जाएगा। क्यों? क्योंकि आप नीचे जो स्टोकास्टिक की लाइंस देख रहे हो वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर की ओर इशारा कर रही हैं और जो हमारी ग्रीन लाइन है वो रेड लाइन के ऊपर काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही है स्टोकास्टिक में। तो हमने यहाँ पर कई सारी मल्टीपल ट्रेड्स अपवर्ड डायरेक्शन के लिए ओपन कर दी हैं और आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया विनिंग हमें यहाँ पर देखती हुई मिल रही है। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर ट्रेड को ईजिली विन भी कर लिया है। सो स्ट्रैटेजी को इसी तरीके से आप सभी लोगों को यूज़ करना है।
यहाँ पर मैं कुछ और ट्रेड आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। पिछली मैंने यहाँ पर ट्रेड मिस कर दी थी, इसी वजह से मार्केट दोबारा से लेवल पर आता है, जहाँ पर मुझे एक बार फिर से अपॉर्चुनिटी मिलती है डाउनवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड ओपन करने के लिए, इसी वजह से मैंने फिर से ओपन कर दिया। यहाँ का मार्केट भी keltner channel के ऊपर चल रहा था और हमारी जो स्टोकेस्टिक की लाइन है वो रेड लाइन ऊपर हो चुकी थी, ग्रीन लाइन नीचे थी, इसी वजह से डाउनवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड ओपन करते ही यहाँ पर विनिंग हमें देखने को मिल जाती है। इस स्ट्रेटजी का यूज़ करके आज हमने यहाँ पर already five hundred dollar plus का प्रॉफिट कहीं ना कहीं बुक कर लिया है। सो इसी स्ट्रेटजी को यूज़ करो और प्रॉफिट कमाओ। अगर स्ट्रेटजी पसंद हो तो डेफिनेटली यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो और मिलते हैं किसी न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और स्ट्रेटजी से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट कर सकते हो आप, और मेरी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगी। Then आप वहाँ पर मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हो। See you next video, till then good bye, see you soon.